स्थायी खाता संख्या यानी कि pan कार्ड। pan कार्ड को Aadhaar कार्ड के साथ लिंक करने के लिए income tax department ने रविवार को एक सार्वजनिक सूचना जारी की है, जिसके अनुसार 31 दिसंबर 2019 तक हर pan कार्ड धारक को अपने pan कार्ड के साथ Aadhaar कार्ड लिंक करना अनिवार्य है। आज के वीडियो में मैं आपको यह बताऊंगा कि income tax department की साइट से हम अपने pan कार्ड को Aadhaar कार्ड के साथ कैसे लिंक करेंगे। मैं हूं आपके साथ Nitin Pal, आप देख रहे हैं tech talk by Nitin Pal.
Friends, सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर में ब्राउज़र को ओपन कीजिए। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आप यहाँ पे income tax of India e filing dot G O V dot in site को डायरेक्टली भी ओपन कर सकते हैं, नहीं तो आप गूगल की सर्च बार में इनकम टैक्स जब लिखेंगे तो इनकम टैक्स लिखने के बाद आपको सबसे पहले जो साइट दिखाई देगी वो income tax of India की ऑफिशियल वेबसाइट दिखाई देगी। देखिए ये वाली। तो फ्रेंड्स, आप सिंपली इसको यहाँ से ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसी स्क्रीन दिखेगी और यहाँ पे आप इसको कुछ इंस्ट्रक्शन दी हुई हैं, आप चाहें तो इनको रीड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको क्लोज़ कर दीजिए। तो मैं यहाँ से इसको क्लोज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको आपके Aadhaar कार्ड को pan कार्ड के साथ कैसे लिंक करना है ये बता रहा हूँ। तो मैं डायरेक्टली वहीं पे आपको ले चलता हूँ। तो आपको लेफ्ट हैंड में एक मेन्यू बार दिखाई देगी क्विक लिंक्स की। क्विक लिंक्स में पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा link Aadhaar का। तो फ्रेंड्स, आपको link Aadhaar पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशंस हैं, तीन चार इंफॉर्मेशंस हैं, वो आपको फिल करनी है। तो आप अपना pan कार्ड और Aadhaar कार्ड अपने पास रख लीजिए और इन इंफॉर्मेशंस को फिल कीजिए। तो सबसे पहले आपको pan नंबर फिल करना है, उसके बाद आपको अपना Aadhaar नंबर फिल करना है, उसके बाद name as per Aadhaar card जो है वो आपको फिल करना है। इसको फिल करने के बाद फ्रेंड्स, एक आपको ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, I have only year of birth in Aadhaar card. तो इसका मतलब है जिन लोगों के Aadhaar कार्ड पे सिर्फ ईयर ऑफ बर्थ ही लिखा है, पूरी डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखी है, उनको इस चेक बॉक्स को ओके करना है, टिक करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके Aadhaar पे आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ लिखी है तो आप इसको चेक बॉक्स को अनचेक ही रहने देंगे, चेक नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके Aadhaar कार्ड पे सिंपली आपका ईयर ऑफ बर्थ ही लिखा है तो इस चेक बॉक्स को आप चेक कर दीजिए और उसके बाद आप I agree to validate my Aadhaar details with U I D A I को चेक कर दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स, आप कैप्चा कोड यहाँ पे फिल कीजिए। आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है।
इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आपको सबसे लास्ट में link Aadhaar का एक ग्रीन बटन दिखाई देगा। आप link Aadhaar के ग्रीन बटन को टिक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक समझने वाली बात यह है कि अगर आपके आधार कार्ड और pan कार्ड की डिटेल्स आपस में मैच करती हैं, उस ही केस में आपका आधार कार्ड आपके pan कार्ड के साथ लिंक होगा। यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ या फिर नाम की स्पेलिंग या फिर पिता के नाम की स्पेलिंग आपके pan डेटाबेस से मैच नहीं करती हैं तो आपका आधार कार्ड और pan कार्ड आपस में लिंक नहीं होगा। उस केस में आपको सबसे पहले अपना आधार कार्ड और pan कार्ड चेक करना है कि किस में आपका नाम गलत है। यदि आपके आधार कार्ड में नाम गलत है तो आप आधार सेंटर पे जाके अपना नाम करेक्ट करवाइए और उसके बाद उसको pan कार्ड से लिंक करवाइए। और यदि आपके pan कार्ड में आपका नाम गलत है तो आप अपने आधार कार्ड को सबमिट करके अपने pan कार्ड के नाम में करेक्शन करवा सकते हैं, या पिता के नाम में या डेट ऑफ बर्थ में जिस भी आपके डाटा में करेक्शन चाहिए है वो करवा सकते हैं। उस केस में आपको अपना pan कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक करने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आप आधार कार्ड के जरिए ही, आधार कार्ड के थ्रू ही आप अपना pan कार्ड करेक्ट करवा रहे हो तो वो ऑटोमेटिकली लिंक हो जाएगा। और यदि आपके आधार कार्ड में करेक्शन करवा रहे हैं तो आपका जब आधार कार्ड करेक्ट होके आ जाएगा उसके बाद आप इस ऑप्शन को चूज करके अपने आधार कार्ड को pan कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, 31 दिसंबर 2019 अपने आधार कार्ड को pan कार्ड के साथ लिंक करने की income tax department के द्वारा लास्ट डेट रखी गई है। तो आप सभी प्लीज़ 31 दिसंबर 2019 से पहले अपने आधार कार्ड को अपने pan कार्ड के साथ लिंक कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जिसमें आपने देखा कि एक सिंपल से मेथड से कैसे आप अपने आधार कार्ड को अपने pan कार्ड के साथ लिंक कर सकते हो और 31 दिसंबर 2019 से पहले income tax department की दिशा निर्देश अनुसार इस नियम को फॉलो कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताइए और मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पे पाने के लिए बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।